दिल्चस बाचीत और बीच-बीच में संगीत के सिलसिले में थोड़ा और आगे बढ़ते हैं, मुझे ये भी बताईए दिदी कि जैसे भी पिछला प्रश्ण मैंने आपकी इस गाईकी से पहले पूछा था, वैसे ही अब एक प्रश्ण उसी तरह का और भी है मेरे पास, कि आ आपके पास एक तरीके से खाजाना है, आपके पिता जी का, कुमार जी का, गाईकी के संदर्म में, उनकी बंदिशों के संदर्म में, लेकिन आप एक इंडिपेंडेंट आर्टिस्ट के तौर पर, एक स्वतंत्र कलाकार के तौर पर कभी उससे बाहर निकलने की, कुछ नया करने की सोचती है आपको लगता है उसकी जरूरत है या लगता है कि नहीं जरूरत ही नहीं है आप कैसे देखती है इस चीज़ को नहीं है बिलकुँ जरूरत है यदि रोज सुरज उगरा है तो क्यों जरूरत नहीं है उसको भी रोज उगने की कोई जरूरत नहीं है हर दिन न होने की जरूरत है इसलिए नया होने की जरूरत को समझना पहली जरूरत है कि क्या क्या करना है और क्यों करना है क्या मैं जहांतक मेरी बात में करूं मैं इस तरह से देखती हूँ कि भी मैंने अब तक क्या आत्मसाथ किया है मैं कितना आत्मसाथ कर चुकी हूँ जो मैंने अब तक सीखा है जो मुझे सिखाया गया है मैं उसमें से कितनी प्रतिशत आत्मसाथ करने की अभी तक मेरी तैयारी हो गई है यह कुछता है बले ही कोई सब के सामने ना बात करता हो लेकिन निश्चित रूप से अपने आप से सवाल करता ही करता है कि भी मैंने अब तक क्या हस्थिल किया है जो मैंने अब तक सीखा है उसमें की और मेरे ख्यास से ये मेरे लिए तो बहुत ही महतुपूर्ण है जैसे आपने का कि कुबाजी के पास राग और बनिशों का खजाना रहा है लेकिन खजाना खजाना तभी खजाना रहता है जब हम उस पर और अजाफा करते चले जाए बहुत अच्छी बात तो वरना एक दिन करना तो बहुत ज़रूरी है लेकिन उस इजाफा करने के पीछे मैं केवल कुछ नया करना इसलिए नया करना यह मैं उचित नहीं माले है वरना आज की तारीक जैसा कुछ भी पूल-जलूल हाथ-पाव तोड़कर नया करने में मुझे बिल्कुल भी रस नहीं है मैं आपको उधारन के तौर पर हाला कि भजन का उधारन एक फिर भी बताती हूँ अभी अभी मैंने सोशल मीडिया के ऊपर कुछ लोगों को निर्भय निर्गुण गाते हुए सोना तो माजी का बहुत प्रसंद भजने करने का निर्भय निर्गुण गुणरे गाऊंगा कलाकृती हो गयी है उसको आप बिगाड़ यह का कि नया करने के पैदा आप तो नया करने की आप मेरी ताकत है नया करने की आप मेरी जजबा थै तो आप नया ख़ड़ा किजे आप उसको कि तो ठ прикड़ो रहे उसमें कोई आपकी उसमें फुश्यारी नजर नहीं आती है। आप उसको एक तरह से आप उसको विक्रत कर रहे हैं, मेरी दरिष्टी से। हो सकता है आपको ऐसा लग रहा हूँ कि आपने उसमें बहुत चारचांग लगा दिये। विष्टितूप से आपको चारचन लगाने हैं, तो आप स्वयम कंपोस कीजिए आपना कुछ को, और फिर चारचन लगाई है, बेशक हम इंतजार करेंगे आपको सुनने का, लेकिन जो एक कलाकृती उत्तम बन चुकी है, जो सर्वमान्य है, उसको आप छेडिये मत, उसको आ यह मेरा कहना है, तो इसलिए मैं निश्चितूप से नया रचने की बिल्कुल पक्ष में हूँ, और कोशिश भी करती हूँ, कुछ-कुछ चीज़े की भी है मैंने, लेकिन वो किवल इसलिए नहीं की कि मुझे, कुमार जी ने चुकी नया कर दिया तो अब मुझे कुछ नय आपने जिस भजन का जिक्र किया दिदी, मुझे याद है, आसे करीब 5-6 साल पहले मेरे एक मित्र के पिता जी जो की बिहार में नेता हैं थे मतलब अब तो नहीं रहे वो, और प्रभाज जी, कुमार जी सबको बहुत अच्छे से जानते थे, और उनके पुत्र का संगीत मे इतना लगाव नहीं था, तो वो बीमार थे, तो एक दिन उन्होंने मुझे मेसेज किया कि पिता जी को दो भजन भेज दीजे कहीं से, मैंने का कौन से दो भजन, तो उसमें एक निर्भय निर्मूर था और एक उड़ जाएगा हन सकेला, इन दोनों की उन्होंने मुझे से अब तो आधुनिक टक्नीक इतनी आ गई है कि आप चाहें तो तुरंत उसको इंटरनेट से डाउनलोड करें और उसको WhatsApp फाइल बनाके WhatsApp पे भेज दें, तो उन दोनों इस तरह के तो भजन की व्यापती ही अलद उसका कोई वही नहीं है, अच्छा दिजी एक चीज और बता चैन करती है, साहित ते कहां से लिया जाए, कुछ नया लिया जाए, तो आप किन बातों पर ज़्यादा जोर देती है, किन बातों का ध्यान रखती है, आपके डूज और डॉन्ट्स क्या-क्या है? देखिए, सबसे पहली बात तो यह है कि केता शब्दों में होना बहुत पहली शर्थ होती है, क्योंकि कई बार छंद बद्ध कविता जो होती है, उसमें स्वाभवी ग्रूप से छंद जो नहीत होता है, वो पढ़ते समय आपको गुन गुनाने लगता है आपकी आपकी कान जान गुनार जो भरत चंध बद्ध कविता में एक लह रहती है, जो मुक्त कावे में नहीं रहती विएसे. को को compose करना, स्वर्वद्ध करना थोड़ा मुश्किल रहता है, क्योंकि उसमें पार्यमिटर्स एक जैसे नहीं होते, क्योंकि चंद वापर मुक्त है. चंदबत्य कविताब सूर्दास की लेली जी या पुराने घतकालीन कभियों की लेली जी एक एक फिक्स पैरामेटर के अंतरगत उनका रचना संसार आगे बढ़ता चला जाता है विशय घोषित रहता है जबकि मुक्तचंद में विशय बहुत फैला हुआ रहता है तो उसको सनुझीत बद्र करते सकते हैं उस मुक्तचंद को समेटना उतना असान नहीं पहली बात तो इसलिए पोशिश मेरी यह रहती है कि यदि चंदबद कमिता योग ये लगे कभी को पढ़ते पढ़ते तो स्वाभावी कि उसमें से कुछ का चुनाव किया है मैंने और कुछ मराठी कभी है तैसे बहीना बाई एक हुई है मराठी कभी इत्री तो नामदेओ के तुरण बाद में थी और एक बाद में अभी अभी प्रिसेंट्ली पिछले कुछ पचास सालों में हुए थी और एक नामदेओ के सब्सक्राइब मैं उनकी बात कर लिया तो एक कारेक्रम का कुछ सलिवा चल रहा था किसीने मुझसे कहा था कि कभी द्रीयों को स्वरबद करने के लिए उनोंनों जो से गुजारिश की थी तो उस समय मैंने पहिना भाई का साहित्य पढ़ा उस समय मैंने राजस्थान की कुछ अबूज कुछ रचनाय मुझे किताब कर रूप में मिली थी।। उन में से भी कुछ जना हुए, जो मेराओ के बाद हुई है। लेकिन सामान एरूप से नहीं जानी जाती। चद्र सखी भी है। उन में से एक है। इस तरह आप कुछ रहे हैं। बढ़ बढ़ि रही कुछ काम करने का मौका मिला जो बहुत अच्छा लगा मुझे कि कुछ नया में धोल पाई कर पाई तो चंद बत और लुक्त चंद ये मूल मेरे ताइरे में रहते हैं थे दिमाग में रहते हैं जिदी एक मिछले जब से ये सीरीज शुरू की थी लॉक्डाउन में बातचीत की उसमें 99 फीजेदी मौकों पर इंट्रिव्यू की शुरुवात में मैं गुजारिश करता था कि कोई भजन सुनाईए और उससे ही शुरू होते थे लेकिन आप में पूरा मामला 360 डिग्री पल सबुन भजन सुनाओं या निर्गुण भजन सुनाओं आप चाय पीएंगे या कॉफी तो इस पे बहुत प्रणा चुटकुला है कि आपके घर में दो कप नहीं है क्या कबीर का एक निर्गुणी भजन समापन के बतो आई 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 एरना इरना पिरना समझर बूझ पिरना, पिरना, पिरना समझर बूझ बन चरना आहिरना, आहिरना, एक बन चरना, दूझे बन चरना, तीजे बन पात नहीं करना पिरना, पिरना कीजे बन में पांच पार दी। उनके नजार नहीं पढ़ना, फिरना, फिरना, समझ बूझ बन चारना, फिरना, फिरना पाच हीरना, पचीस हीरनी, उनमें एक चतुरना, हीरना, हीरना कहका बिराजी सुनो भाई साधो, बुरु के चरन चीत धरना, हीरना, हीरना, समझ बूझ बन चारना, सुदास की भजन की कुछ पंक्तिया सुराती हूँ, क्योंकि भजन काफी बड़ा है, एक बानगी के बतौर यहां गा रही हूँ, उदो आए, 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 उदो अखियां, अति अनुरागी, अनुरागी, उदो अखियां, अति अनुरागी, अनुरागी, इक टक मग जो बती, इक टक मग जो बती, अरुरो बती, भूले हूँ, पलक न लागी, न लागी, उदो अखियां, अति अनुरागी, अनुरागी, उदो अखियां, वत यनुरागी यनुरागी बिन पावस पावस पृत्वाई आ बिन पावस पावस पृत्वाई देखत है बिद्मान अब धों कहां कि यो चाहत है छांड़ हूँ निरगुन ग्यान निरगुन ग्यान उधो अखियां अतियनुरागी यनुरागी तो ये लालच का कभी-कभी जादा फाइदा भी हो जाता है तो आज मेरे लालची होने का फाइदा आप शोताओं को भी मिल रहा है दीदी आखरी सवाल मेरा ये है कि जैसे हम मैंने इतने साल क्रिकेट कवर किया तो हम अक्सर कहते हैं कि यार बड़े से बड़े बल्लेबाज आप सुनिल गावसकर की बात कर लें सचिन तेंडूलकर की बात कर लें मौझूदा समय में विराट कोहली की बात कर लें बहुत क्लासी बल्लेबाज है लेकिन आउट आफ फॉर्म होते हैं यानि बीच में एक पैच आता है जब वो जो कवर ड्राइव लगना चाहिए वो स्लिप में कैच हो जाता है गाइकी में भी क्या ऐसा होता है कि आप बहुत साधक हैं बहुत ही गजब की साधना है आपकी लेकिन बीच में कोई एक ऐसा फेज आता है जब कोई एक स्वर्म लग रहा हो जब कोई एक चीज आप चाहकर ना कर पा रहे हों कोई ऐसी तान हो कोई ऐसी सरगम हो ऐसा होता है क्या बिल्कुल होता है अच्छा बलकि कई कई बार होता है मेरे साथ तो रोज होता है मैं यह इसलिए आप से खुल के कह सकती हूं क्योंकि जैसे मैंने कहा यह वित्यार्थी दर्शा बहुत सुन्दर दर्शा है शिवन जी अपने आपको मैं इससे बाहर नहीं निकालना चाहिए और इसलिए यह मानने करने पे भी मुझे कोई संकोच नहीं है संकोच कैसा ग्यान के सामने संकोच कैसा ग्यान के सामने संकोच कैसा ग्यान के सामने संकोच करने लगता है तो हमें कभी कुछ हासिल नहीं होगा ग्यान के सामने संकोच नहीं करना चाहिए ग्यान के सामने कुमार जी ने कहा है कि आपको लिएते आना चाहिए उसको छूते आना चाहिए, उससे लिपटते आना चाहिए, उससे नाराज होते आना चाहिए, वो ज्ञान है आपको, कुमार जी तो यहां तक आए कि उसको छोटे बच्चे जैसे चाटते हैं किसी चीज़ को वैसे आपको चाटते आना चाहिए ज्ञान है वो, शर्माना क्यों, ज्ञान पाने में शर्माना क्यों, वे अपनी स्थिती को मानने करने में शर्माना क्यों तो इसलिए मैं कहती हूं कि हर कार्यक्रम के समय और बलकि रियास करते समय अपना स्वयम का अभ्यास करते समय हर पल यह एहसास होता है कि मुझे यह नहीं करते आ रहा है और मुझे यह करते आना चाहिए मेरी कोशिश ही होनी चाहिए आपके दिमाग में कोई एक फ्रेम आये कोई एक स्वर लीपी आये और वो तुरंट आपके गले से गुम हूँ जैसा आपने सोचा वैसी निकले वो सही दिन और यह हर बार होता है हर समय होता है क्योंकि हम जो संगीत आपके सामने पेश करते हैं वो कोई रटन्त वाला संगीत तो हैजने वो उसी ρाज ऐसलिए करना की अब क्धिन्किंप्रोसेस आपकी विचार प्रक्रिया आपकी चिंदन प्रक्रिया बरकरार रहे और आपका गला मतलब आपका हत्यार बिल्कुल पैना बना रहे कि जब विचार आए तो उस हत्यार का उप्योग करके सामने वाले के सामने आप भी चीज रख सके तला एक तरह से हत्यार है हमारा एक माध्यम है पर जूर विचार पहले तो विचार आना चाहिए विचार कब आएंगे जब हम उसके उपर मनंचितन करेंगे जब हम उसके उपर विचार करेंगे विचार करते रहने की भी एक आदत अपने को बनानी पड़ती है और उसी के लिए रियास करना होता है कि वही वही चीज हम जब करते हैं तो वो इतनी सहज हो जाए कि वो लगे ही ना कि हम उसके पीछे कुछ प्रायत्त करते हैं प्रायत्त जरूर रहता है लेकिन वह सहचता लाने के लिए भी प्रायत्त करना पड़ता है ऐसा है तो दीदी मतलब कुमार जी को लेकर और आपको लेकर बातचीत करें तो मुझे लगता है इतने सारे किस्सें अभी मेरे अपने जानने वाले चूटे जा रहे हैं लेकिन अब मजबूरी है कि उसको एक अवधी में भी समेटना है कुछ अगर मुझसे छूट गया हो जो आप अलग से जिक्र करना चाहती हों कोई किस्सा कोई घटना कोई विचार कोई नया प्रोजेक्ट कोई चीज जो आपको लगता है कि इस इंट्रिव्यू में अगर उसका भी एक चौका डाल दिया जाए तो यह कम से कम इस श्रिंकला को पूरा कर देगा तो आप जरूर बताईए कोई चीज जो आप बताना चाहती हों देखिए अभी फिलहाल तो एकदम कोई ताजी ताजी चीज तो मैं नहीं बताऊंगी क्योंकि हम पिछले तेड़ वर्षों से लगबग स्तब्दता की हालत में हैं और ऐसा एक दौर गुज हम अपने मैं अपने आपको रिटायर मैसिज कर रहे हैं बेवज़त जबकि उमर नहीं है बहुत कुछ करने की इच्छा है लेकिन थोप दिया गया है यह समय हमारे उपर और जिस तरह से गादी जी कहां करते थे कि चुना हुआ एकांत एक अलग चीज होती है एकांत का महत् प्यक्ति तभी समझता है जब उसका खुद का चुना हुआ हो तभी वो क्रेटिव हो सकता है वो एकांत तभी क्रेटिव होता है जब हम उसे चुनते हैं यह जो एकांत है यह हमारे पर थोपा गया एकांत है हमने इसे चुना नहीं है इसलिए कितने कितनी क्रेटिव घटना इसमें हो रही होंगी मूल रूप से, इस बारे में मुझे शक्का है, ओनलाइन माध्यम में जा कि कुछ बतियाना, गब्बे मारना, अपने आपको प्यारिश होताओं के बीच में बनाए रखना, कहीं ने कहीं थोड़ा बहुत संगीत के साथ में साजहा होते रहना, ये क्रिय के लिए हमें खुद से एकांथ, चाहके हम जो पाते हैं एकांथ, उसकी जरूरत रहती है, तो इसलिए तो साधर अलग होते हैं, जो हिमाले में जाके साधना करते हैं, क्योंकि उन्होंने चुनावा एकांथ होता है, और इसलिए वो इतने आध्यात्मिक मुचाई पाते हैं यही बात कर रहे थे कि आखिर में कोई आपका विचार या कोई बात चीज जो इस इंट्रीव को पूर्ड करते हो तो मैं केवल यह बात सब शुरताओं दर्शकों के साथ में साजा करना पसंद करूगी कि पिछले कुछ वर्षों पहले मैंने दो पुस्तके कुमार जी के ओपर संपा दिखी हैं उन पुस्तकों का नाम है काल जयी कुमार गंधर वो कुमार जी के सांगीतिक योगदान पर कें पुस्तके हैं और मुझे बहुत अच्छा लगेगा कि वह हिंदी भाषी शोता अग्रेजी शोता और मराथी वह दो भागों में पहला भाग उसका मराथी भाषा में हैं और दूसरा भाग जो है वह हिंदी और अग्रेजी तरूप से हैं सबसे सुन्दर बात ये है कि वह दुनों भाद एक उसरे के अनुवाद नहीं हैं, मराथी जो भाद है, उसका और जो अंदर का मामला है वह पिल्कुल अलग है, अलेख अलग हैं, सारा सा मामला अलग हैं, जब हिंदी और अंग्रेजी के आर्टिकल्स हैं, वह पूरे अलग है बहुत बड़े बड़े लोगों ने अलग अलग विधाओं से जोड़े हुए लोगों ने नर्टकों ने, नाटक कारों ने, एंजिनियर्स ने, साइंटिस्स लोगों ने, संगीत कारों ने, आर्किटेक्ट लोगों ने, इस तरह से अलग अलग विधाओं के लोगों ने अप पुस्तक को जरूर देखें, पढ़ें, एक समग्र कलाकार का एहसास दिलाने के लिए मेरे खाल से वो पुस्तके काफी ठीक बन में हैं, कुमार गंदल संगीत अकादमी देवास में भी वो पुस्तके उपलब्ध हैं, मेरी वेबसाइट पर जाकर उसके बारे में जानकारी ली जा सकते हैं, बहुत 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 धन्यवाद दिदी और उस किताब से जुड़ा बस इतना ही आपको जानकारी दे सकता हूँ, साजा कर सकता हूँ, कि एक प्रतिष्ठित मैगजीन के लिए, जो इस देश की प्रतिष्ठित मैगजीन है, इंडिया टुडे के लिए, नाम सकत सुनने वाले प्रेमी विक्ति हैं, उनका यार वो किताब देदो पढ़के मा रोटा दूगा, और आज जब आपने उस किताब का जिक्र किया है, तो मुझे याद आ रहा है कि इस घटना को कम से कम 2-3 साल हो गये, और वो किताब वापस नहीं आई है, तो अभी मैं इंट आपको कैसी लगी हमें जरूर बताएं, इस वीडियो के कॉमेंट बॉक्स में जाएं और अपनी राय रखें, इसके अलावा रागगिरी को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन जरूर प्रेस करें, जिससे जब भी हम कोई नया वीडियो लेकर आएंगे आपके प चौदा से हम छोटे बच्चों के लिए खास तोर पर ये मुहीम चला रहे हैं, जिसका टाइटिल है, सुनेंगे तभी तो सीखेंगे